नमस्ते students, standard fourth Hindi subject, chapter number one, नई राह। Workbook page number twelve. Page number twelve पर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। कोष्टक से उचित शब्द चुनकर सही खाने में लिखिए। यानी कि यहाँ पर एक कोष्टक दिया गया है, उसमें कई सारे शब्द लिखे हुए हैं और जो नीचे बड़ा वाला कोष्टक है उसमें अलग अलग नाम हमें लिखने हैं। जैसे कि फल का कोष्टक है, उसमें फल के नाम लिखेंगे। सब्जी का कोष्टक है, उसमें सब्जी के नाम लिखेंगे। पक्षी का कोष्टक है, उसमें पक्षी के नाम लिखेंगे। प्राणी का है, उसमें प्राणी के नाम लिखेंगे। और पेशेवर व्यक्ति का जो कोष्टक है, उसमें हम काम करने वाले जो पेशेवर व्यक्ति होते हैं उनके नाम लिखेंगे। तो जो कोष्टक है उसमें से हमें शब्द ढूंढने हैं और फिर लिखना है। तो फल में कौन से शब्द आएंगे? सेब और अनार। उसके बाद हमें सब्जी के नाम लिखने हैं। तो इसमें सब्जी के नाम कौन से हैं? लौकी और बैंगन। फिर उसके बाद हमें पक्षी के नाम लिखने हैं। तो कोष्टक में पक्षी के नाम है मुर्गा और तोता। फिर लिखा है प्राणी, तो हमें प्राणी के नाम लिखने हैं। तो कोष्टक में प्राणी के नाम है भालू और खरगोश। और उसके बाद जो पेशेवर व्यक्ति है उसके नाम लिखेंगे ठठेरा और सपेरा। तो यहाँ पर ऐसे ही हमें उचित शब्द को चुनकर लिखना है। अब देखिए question number twenty two, Hindi नामों के सामने कोष्टक से चुनकर अंग्रेजी नाम लिखिए। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक कोष्टक दिया गया है, उसमें अंग्रेजी नाम लिखे हुए हैं और जो नीचे नंबर है उसमें हिंदी नाम लिखे हुए हैं। तो हिंदी नामों के सामने जो खाली जगह है उसमें हमें उसका जो इंग्लिश अंग्रेजी नाम होता है वो हमें लिखना है। तो उसमें पहला नाम है वो है अंगूर। तो अंगूर को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? ग्रेप्स। तो हम यहाँ पर ग्रेप्स का स्पेलिंग जो है वो लिखेंगे। फिर दूसरा है पपीता। तो पपीता को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? पपैया। फिर उसके बाद जो तीसरा है वो है अनार। तो अनार को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? पोमेग्रेनेट।
फिर फोर नंबर पर है बैंगन। तो बैंगन को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? ब्रिंजल। फिफ्थ है वो है मटर। तो मटर को इंग्लिश में हम क्या कहेंगे? Green peas. मटर का अंग्रेजी वर्ड है ग्रीन पीस। सिक्स्थ है वो है आम। आम को हम अंग्रेजी में कहेंगे मैंगो। फिर सेवेंथ है वो है सेब। सेब को हम अंग्रेजी में क्या कहेंगे? एप्पल। फिर एट है वो है फूलगोभी। तो फूलगोभी को हम अंग्रेजी में कॉलीफ्लावर कहते हैं, तो हम लिखेंगे कॉलीफ्लावर। फिर नाइन्थ है वो है भालू। भालू को हम अंग्रेजी में कहते हैं बेयर। फिर है टेंट। टेंट में है गुलाब। गुलाब को हम अंग्रेजी में क्या कहेंगे? रोज़। इलेवेंथ है वो है मछली। मछली को हम अंग्रेजी में कहेंगे फिश। और ट्वेल्थ है वो है तितली। तो तितली को हम अंग्रेजी में कहेंगे बटरफ्लाई। तो ऐसे ही हमें हिंदी नाम के सामने उसके अंग्रेजी नाम कोष्टक में से ढूंढकर लिखने हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कोष्टक से सही पक्षी का नाम चुनकर खाली जगह में लिखिए। तो यहाँ पर कोष्टक में पक्षी के नाम दिए गए हैं और फिर नीचे खाली जगह दी गई है। तो खाली जगह में हमें कोष्टक में से सही नाम चुनकर लिखना है। तो पहली खाली जगह है, खाली जगह हरे रंग का होता है। तो हरे रंग का क्या होता है? कौन सा पक्षी हरे रंग का होता है? तोता। तो हमें खाली जगह में उत्तर लिखना है तोता। तोता हरे रंग का होता है। फिर दूसरी खाली जगह है वो है खाली जगह काव काव करता है। तो बोलिए काव काव कौन सा पक्षी करता है? कौवा। तो खाली जगह जो दूसरी है उसमें उत्तर आएगा कौवा। कौवा काव काव करता है। तीसरी खाली जगह है वो है खाली जगह सुबह बांग देता है। तो स्टूडेंट्स बोलिए सुबह को बांग कौन देता है? मुर्गा।
जो तीसरी खाली जगह है उसमें उत्तर आएगा मुर्गा। मुर्गा सुबह बांग देता है। अब देखेंगे हम Workbook page number 13 पर खाली जगह है चार, जिसमें लिखा है खाली जगह अपने पंख फैलाकर नाचता है। तो अपने पंख फैलाकर कौन अच्छे से सुंदर नाचता है? वो है मोर। मोर अपने पंख फैलाकर नाचता है। पांचवी खाली जगह है खाली जगह द्राव द्राव करता है। तो बताइए द्राव द्राव कौन करता है? मेढक। तो हम उत्तर लिखेंगे मेढक। मेढक द्राव द्राव करता है। छठी खाली जगह है खाली जगह गुतरगू करता है। गुतरगू कौन करता है? कबूतर। तो उत्तर लिखेंगे कबूतर। कबूतर गुतरगू करता है। तो इस तरह हमें कोष्टक में से सही नाम चुनकर खाली जगह में लिखना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, कोष्टक से स-, हिंदी नाम चुनकर अंग्रेजी नामों के सामने लिखिए। तो अब देखिए यहाँ पर कोष्टक में हिंदी नाम दिए गए हैं और उसके नीचे अंग्रेजी नाम दिए गए हैं। तो अंग्रेजी नाम जो है उसको हिंदी में क्या कहेंगे वो हमें यहाँ पर कोष्टक में से ढूंढकर लिखना है। पहला है फार्मर। तो फार्मर को हम अंग्रेजी में क्या कहेंगे? सॉरी, हिंदी में क्या कहेंगे? किसान। जो अंग्रेजी में लिखा है फार्मर उसको हम हिंदी में कहेंगे किसान। फिर सेकंड है पोटर। तो पोटर को हम हिंदी में क्या कहेंगे? कुम्हार। पोटर को हम हिंदी में कहेंगे कुम्हार। थर्ड है स्क्वेरल। स्क्वेरल को हिंदी में कहेंगे गिलहरी। फोर्थ है कॉपरस्मिथ। कॉपरस्मिथ को हम हिंदी में कहेंगे ठठेरा। फिफ्थ है बुल्लोक। बुल्लोक को हम हिंदी में कहेंगे बेल। सिक्स्थ है फ्लावर पॉट। फ्लावर पॉट को हम हिंदी में कहेंगे गमला। सेवेंथ टोर्टोइज। टोर्टोइज को हम हिंदी में कहेंगे कछुआ।
नेक्स्ट है एट, वो है माउस। माउस को हम हिंदी में कहेंगे चूहा। नाइन्थ है कारपेंटर। कारपेंटर को हम हिंदी में कहेंगे बढ़ई। और टेंथ है पोस्टमैन। पोस्टमैन को हम हिंदी में कहेंगे डाकिया। तो ऐसे ही हमें यहाँ पर अंग्रेजी नाम है, उनके सामने उनके हिंदी नाम कोष्टक में से ढूंढकर लिखने हैं। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चित्र में फल पहचान कर उनके नाम हिंदी में लिखिए और उनमें रंग भरिए। तो स्टूडेंट्स, आपके लिए Workbook में यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, वो चित्र है फल के। तो आपको ये फल को पहचानना है और उनके जो हिंदी नाम है वो नीचे एक से पाँच नंबर दिए गए हैं, वहाँ पर हिंदी नाम लिखना है और साथ-साथ आपको अंग्रेजी नाम भी उनके लिखने हैं। तो यहाँ पर हम जो चित्र है उसको पहचानने की कोशिश करेंगे। जो चित्र हमें दिखाई देते हैं उसमें हमें क्या दिखाई देता है? आम। तो आम को हम अंग्रेजी में क्या कहेंगे? मैंगो। फिर और क्या दिखाई देता है? सेब। सेब को हम अंग्रेजी में क्या कहेंगे? एप्पल। फिर दिखाई देता है हमें केला। तो केला को अंग्रेजी में क्या कहेंगे? बनाना। और क्या दिखाई देता है? अंगूर। अंगूर को हम अंग्रेजी में कहेंगे ग्रेप्स। और क्या दिखाई देता है? शरीफा। हम उनको सीताफल भी कहते हैं। शरीफा, शरीफा को अंग्रेजी में कहते हैं कस्टर्ड एप्पल। तो इस तरह आपको हिंदी नाम के साथ अंग्रेजी नाम लिखने हैं और जो चित्र है उसमें अच्छे से सुंदर से रंग भरने हैं। Okay, thank you.